माँ दुर्गा की नौ शक्तियों का तीसरा स्वरूप है चंद्रघंटा। नवरात्रि के तीसरे दिन चंद्रघंटा देवी की पूजा का महत्व है। माँ चंद्रघंटा का ये स्वरूप शांति प्रदान करने वाला है और कल्याणकारी भी माना जाता है। उनका शरीर स्वर्ण के समान दमकता है। माँ चंद्रघंटा की दस भुजाएं हैं, जिनमें अस्त्र शस्त्र सुशोभित हैं। सिंह माँ चंद्रघंटा की सवारी है। नवरात्रि में पूजा पाठ, तप और अनुष्ठान से माता प्रसन्न होती हैं। आइए जानते हैं नवरात्रि के तीसरे दिन पूजी जाने वाली maa chandraghanta ki kahani. maa chandraghanta ki katha. प्राचीन कथा के मुताबिक माता दुर्गा ने maa chandraghanta का अवतार तब लिया जब दैत्यों का आतंक बढ़ने लगा था। उस समय महिषासुर का भयंकर युद्ध देवताओं से चल रहा था। महिषासुर देवराज इंद्र का सिंहासन प्राप्त करना चाहता था। वह स्वर्गलोक पर राज करने की इच्छा पूरी करने के लिए यह युद्ध कर रहा था। जब देवताओं को उसकी इस इच्छा का पता चला तो वे परेशान हो गए और भगवान ब्रह्मा, विष्णु और महेश के सामने पहुंचकर ब्रह्मा जी, विष्णु जी और महेश को अपना दुख बताया। ब्रह्मा, विष्णु और महेश ने देवताओं की बात सुनकर क्रोध प्रकट किया और क्रोध आने पर उन तीनों के मुख से ऊर्जा निकली। उस ऊर्जा से एक देवी अवतरित हुई। उस देवी को भगवान शंकर ने अपना त्रिशूल, भगवान विष्णु ने अपना चक्र, इंद्र ने अपना घंटा, सूर्य ने अपना तेज और तलवार और सिंह प्रदान किया। इसी प्रकार अन्य देवी देवताओं ने भी माता को अस्त्र शस्त्र दिए, जिसके बाद उन्होंने राक्षस का वध किया। प्रयागराज में है maa chandraghanta का मंदिर। माँ का प्रसिद्ध मंदिर उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में स्थित है। यह मंदिर चौक में स्थित है, जो कि प्रयागराज का काफी व्यस्त इलाका माना जाता है। यह माता श्यामा माई का बेहद प्राचीन मंदिर है। कहते हैं कि पुराणों में इस मंदिर का विशेष तौर पर उल्लेख किया गया है। यही माँ दुर्गा देवी चंद्रघंटा स्वरूप में विराजित हैं। ये इकलौता ऐसा मंदिर है जहां माँ दुर्गा के सभी नौ स्वरूपों के एक साथ दर्शन हो जाते हैं। इस मंदिर पर माता के लिए भक्तों की गहरी आस्था है। कहते हैं कि यहाँ के दर्शन मात्र से ही लोगों के शारीरिक और मानसिक कष्टों में कमी आ जाती है। maa chandraghanta को मनाने की पूजा विधि बेहद सरल है। नवरात्रि में maa chandraghanta की पूजा शुरू करने से पहले माता को केसर और केवड़ा जल से स्नान कराना जरूरी है। उसके बाद सुनहरे रंग के वस्त्र पहनाकर कमल और पीले गुलाब के फूल अर्पण करें। साथ ही माला भी चढ़ाएं।
आप पंचामृत, मिश्री और मिठाई आदि से माता का भोग लगाकर उनके मंत्रों का जाप करें। ऐसी मान्यता है कि maa chandraghanta ki pooja करने वाले साधक की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। आपको किसी तरह के शत्रुओं का डर सता रहा हो या कुंडली में ग्रह दोष की समस्या हो, maa chandraghanta ki kripa से ये सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। माता व्यक्ति के मन से हर तरह का डर दूर कर देती है और आत्मविश्वास का संचार करती है। maa chandraghanta ki pooja करने वाले साधक के चेहरे पर एक अलग ही तेज होता है। देवी माँ की कृपा से सुंदर निरोगी काया भी मिलती है। maa chandraghanta ki pooja का मंत्र बेहद सरल है। आप माता की पूजा करते वक्त ओम देवी चंद्रघंटाय नमः का बार-बार जाप करें, निश्चित ही आपकी मनोकामना पूरी होगी।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।